नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. आप देख रहे हैं हमारा चैनल technology with Vivek, जहां मैं मोबाइल और कंप्यूटर टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए काफ़ी सारे वीडियोस लेकर आता रहता हूं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल सके। आइए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं और आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। आ, दोस्तों आप लोगों ने देखा होगा कई सारे मोबाइल फ़ोन्स होते हैं, जैसे वीवो, उसमें आ, जो जो भी होता है वो बाई डिफ़ॉल्ट जो है हमें स्कैनर देता है। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, ये जो जो भी दिख रहा है यहाँ पर आप ये स्कैन का ऑप्शन देख पा रहे हैं फ्लैश लाइट के पास। और दोस्तों ये जो है इससे आप किसी भी qr code को स्कैन कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों ये फीचर जो है सभी मोबाइल फ़ोन्स में, अलग अलग कंपनीज़ के फ़ोन्स में नहीं आता है। ऐसे में किया क्या जाए? ऐसे में करने के लिए दोस्तों आप लोगों के लिए गूगल ने एक सबसे अच्छा ऑप्शन यहाँ पर जो है इनेबल कर दिया है। काफ़ी सारे लोग इसको नहीं जानते हैं। इसके लिए आपको कोई भी एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं है। आपको चलना है अपने गूगल पर। ये जो ऑप्शन दिख रहा है आपको, जैसे ही आप गूगल पर क्लिक करेंगे, आप देख रहे हैं दोस्तों गूगल लिखा आ रहा है और सर्च बार में सर्च, इसी के साथ ये जो गूगल का माइक आ रहा है। और आप देख सकते हैं ये कैमरा, ये कैमरा जो है आपको दोस्तों इस पर आपको क्लिक करना है किसी भी qr code को स्कैन करने के लिए। जब भी आप इस पर पहली बार क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपको जो है एक आ, कह सकते हैं मैसेज आएगा, जिसमें आएगा कि आपको अपना कैमरा अलाउ करना पड़ेगा, अपने गैलरी का ऑप्शन को अलाउ करना पड़ेगा। और जैसे ही आप अलाउ कर देंगे और आप किसी भी qr code को स्कैन करेंगे, देखिए मैं आपको ये qr code scan करके दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, जैसे ही मैंने इस qr code को स्कैन किया तो ये qr code जो है स्कैन होकर डायरेक्ट रीडायरेक्ट हो गया, जिससे भी ये एसोसिएटेड था, रिलेटेड था। और बड़ी ही आसानी से ये काम हो जाता है दोस्तों। आप जो कैमरा में देख रहे थे वहाँ पर जो सर्च बार का ऑप्शन होता है उस पर आपको अपने कैमरा एंगल्स को लेकर जाना है और आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही ये फ़िल्टर आउट करेगा और आपको आ, दिखा देगा कि ये कौन सा यू आर एल है या किस चीज़ का क्यू आर है। मैं आपको एक बार और जल्दी से करके ये दिखा देता हूँ। जैसे ही हम वहाँ पर दोस्तों टैप करते हैं तो ये आसानी से जो है हमें रीडायरेक्ट कर देता है। तो दोस्तों ये बहुत ही कमाल का ऑप्शन आया है गूगल में और ये काफ़ी सारी चीज़ें के लिए एक्चुअल में यूज़ होता था। और इसका जो कारण था यूज़ होने का वो मेनली यही था दोस्तों कि हम जो है इसको सर्च कर सकें, कोई भी फेस है या हम कह सकते हैं कोई भी ऑब्जेक्ट है उसको चेक करना है, पता करना है उसके बारे में, तो ये कैमरा जो है मदद करता है। और इस आसान से फीचर से आप जो है अपने स्कैनर का काम भी इसको कर सकते हैं। QR code के लिए किसी भी एप्लीकेशन की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये बाय डिफ़ॉल्ट एंड्रॉयड फ़ोन्स में जो है होता है और गूगल सपोर्टिव, गूगल क्रोम, ये सारे ऑप्शंस आपको देता है। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों में, उन्हें भी बताइए किस तरीके से क्यूआर को स्कैन करके आप अपने सभी कामों को कर सकते हैं, क्योंकि QR code जो है आपके टाइम को कम करता है और बहुत ही कम समय में आपके ज़्यादा से ज़्यादा कामों को करने के में सक्षम होता है। मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. Thank you.